दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। देखिए, आज की इस वीडियो में आपको a to z जो कि मल्टीविटामिन और मल्टी मिनरल्स टैबलेट है, इसके बारे में आज आपको पूरी जानकारी मिलने वाली है, यानी डिटेल्स में इसका रिव्यू करेंगे, जैसे इसके क्या फायदे हैं, कैसे आपको इसका इस्तेमाल करना है और कब करना है, कौन-कौन इसे ले सकता है, क्या इसके कोई साइड इफेक्ट भी हो सकते हैं या नहीं, इसका प्राइस क्या है, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या है और इसे लेने से पहले आपको किन-किन बातों का ध्यान रखना है। तो अगर आप a to z tablet के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो इस वीडियो के लास्ट तक आप बने रहिए। देखिए, सबसे पहले अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका प्राइस एक सौ पच्चीस रुपए है, जिसमें आपको पंद्रह टैबलेट देखने को मिलती है और ये टैबलेट आपकी पंद्रह दिन चलेंगी, क्योंकि पर डे आपको एक टैबलेट लेने की सलाह वो दी जाती है। और आप इस टैबलेट को खाना खाने के बाद ले सकते हैं, यानी खाना खाने के आधे घंटे बाद कुछ इस प्रकार भी ले सकते हैं। देखिए, यहाँ आपके मन में क्वेश्चन जरूर चल रहा होगा कि इस टैबलेट को किस टाइम लेना सही रहेगा। तो देखिए, वैसे तो आप इसे किसी भी टाइम ले सकते हैं, लेकिन मैं आपको इसे सुबह ब्रेकफास्ट करने के बाद लेने की सलाह वो दूंगा, ताकि पूरा दिन है वो फ्रेश और एनर्जेटिक जाए, किसी भी तरह की वीकनेस यानी कमजोरी की समस्या देखने को ना मिले। अगर आप इसे ऑनलाइन खरीदना चाहते हैं तो भी मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखी है। दोस्तों, अब मैं आपको इसके फायदे बताऊं उससे पहले मैं आपको ये बताना चाहूंगा कि ये a to z tablet में जो इंग्रेडिएंट्स मिले हुए हैं, इसमें काफी मात्रा में मल्टी विटामिन्स और मल्टी मिनरल्स का इस्तेमाल किया गया है और इसके अलावा इसमें लाइकोपिन भी है, जो कि एक एंटीऑक्सीडेंट जैसा काम करता है। दोस्तों, अगर बात करें कि कौन-कौन विटामिन्स आपको इसमें मिलते हैं तो इसमें आपको vitamin A, vitamin B one, B two, B three, B five, vitamin C आदि विटामिन्स आपको इसमें देखने को मिलते हैं, जो आप वीडियो के स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। इसके अलावा अगर हम मिनरल्स की बात करें तो इसमें आपको जिंक, मैग्नीज, कॉपर और सेलेनियम देखने को मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं इसके फायदों के बारे में। तो देखिए, सबसे पहले अगर आपके शरीर में विटामिन्स और मिनरल्स की कमी है तो ये मेडिसिन आपके लिए काफी फायदेमंद साबित हो सकती है। जैसे कि अगर आपके शरीर में कमजोरी सी बनी रहती है, बिना काम करे ही आपको थकान सी महसूस होती है, तो उस कंडीशन में इसका इस्तेमाल है वो किया जा सकता है। किसी भी तरीके का वीकनेस हो उसमें a to z tablet का इस्तेमाल है वो किया जा सकता है। अगर बीमारी के कारण किसी भी तरीके की आपको कमजोरी है, वीकनेस है, थकावट महसूस हो रहा है, तो वहां पे भी इसका इस्तेमाल है वो काफी बेहतर देखा जाता है। इसके अलावा मांसपेशियों की ऐंठन, खून की कमी, कुछ भी आप काम करते हो तो आप जल्दी थक जाते हैं, विटामिन बी की कमी, सर दर्द, स्किन संबंधी समस्याएं, किसी काम में मन न लगना, शरीर में पूरे दिन सुस्ती सी छाए रहना, तो इन कंडीशन में भी a to z tablet का इस्तेमाल है वो किया जा सकता है।
इसके अलावा ये हार्ट के लिए, ब्रेन के लिए और आंखों के लिए भी फायदेमंद है। लेकिन दोस्तों यहाँ मैं आपसे कहना चाहूँगा कि ये किसी बीमारी का इलाज नहीं है। ये जो न्यूट्रिएंट्स वगैरह आपको खाने से मिलते हैं, अगर वो नहीं मिल पाते हैं तो उनको ये पूरा करने का काम करता है। आप इसे एज ए health supplement के तौर पे ले सकते हैं, लेकिन किसी बीमारी को खत्म करने के लिए इसका इस्तेमाल है वो नहीं किया जा सकता है। देखिए, इसे मेल फीमेल कोई भी ले सकता है, लेकिन बच्चों के लिए नहीं है। इसके अलावा जो महिलाएं प्रेग्नेंट हैं वे भी इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें, क्योंकि प्रेगनेंसी के दौरान और भी कई मेडिसिन जो है वो चल रही होती है, तो इसीलिए इसे लेने से पहले डॉक्टर से जरूर सलाह लें। देखिए, अगर बात करें इसके साइड इफेक्ट की, तो बॉडी में खुजली हो सकती है, पेट खराब हो सकता है, पेट में जलन हो सकती है। इस टाइप के साइड इफेक्ट आपको देखने को मिल सकते हैं। हालांकि ऐसा हर किसी के साथ नहीं होता है। तो अगर आपको इस टाइप की प्रॉब्लम होती है इसे लेने के बाद में, तो आप इसे लेना बंद भी कर सकते हैं, या फिर अधिक जानकारी के लिए आप डॉक्टर से भी सलाह ले सकते हैं। तो दोस्तों, ये थी a to z tablet के बारे में कुछ महत्वपूर्ण भरी जानकारी। अगर फिर भी कोई क्वेश्चन आपके मन में चल रहा हो इस a to z tablet को लेकर, तो आप मुझे कमेंट्स के द्वारा पूछ सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को आप सब्सक्राइब भी जरूर करें, ताकि मेरे आने वाली वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंचे। My name is Jitesh and thank you so much for watching.